हेलो दोस्तों, मैं Ashwini Sharma आ गया हूँ सर्वे की सीरीज का अगला लेक्चर लेकर के। अभी तक हम लोग पढ़ चुके हैं अपने जो चैप्टर्स हैं सर्वे में, वो हमने क्या क्या पढ़ रखा है उसको एक बार हम लोग देख लेते हैं, पीछे जाके जरा समझ लीजिएगा, देख लीजिएगा। इंट्रोडक्शन चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया, हमने लीनियर मेजरमेंट और चेन सर्वे कंप्लीट कर लिया, लेवलिंग पूरा कंप्लीट कर लिया, कंपास कंप्लीट कर लिया, और इस बार सर्वे फर्स्ट जो आपकी बुक है डिप्लोमा के सेमेस्टर एग्जाम में, उसमें एक चैप्टर एक्स्ट्रा ऐड किया गया है जो कि Plane Table Surveying. पहले ये फाइनल ईयर में होता था, अब ये आपके पहले ही बुक में दे दिया गया है। ठीक है, इसको दे तो दिया गया लेकिन इसकी जगह पर एक चैप्टर हटा दिया गया जिसका नाम है माइनर इंस्ट्रूमेंट। आप सिलेबस चेक करिएगा कि इस बार के बीटीयूपी के सिलेबस में आपको जो माइनर इंस्ट्रूमेंट जो था वो चैप्टर हटा दिया गया है, उसकी जगह पर Plane Table Surveying एक चैप्टर दे दिया गया। तो आज के आज हम लोग ये चैप्टर बहुत ही देखिए, जो बच्चे ये कह रहे हैं ना कि सर आप ये चैप्टर को ऐसे बताए नहीं, इसके बारे में ज़्यादा, देखिए मैं उन्हीं चीज़ों पे ज़्यादा, अब लेक्चर का मतलब ये नहीं कि मैं बुक की लाइंस पढ़ के नहीं सुना रहा हूँ आपको, मैं वो बता रहा हूँ जो सीखने लायक चीज़ें हैं। केवल लेक्चर आप ध्यान से सुनते जाएंगे तो आपको चैप्टर पूरा समझ में आ जाएगा। अब उसके क्वेश्चंस लगाना, नए नए क्वेश्चन देखना, ये सब थोड़ा सा बुक का मदद लीजिए आप लोग। अब ये थोड़ी ना, इसके लिए भी मैं हूँ, इसके लिए कैसे करूँगा कि जब एग्जाम जिस दिन आपका होगा, जैसे कल सर्वे का एग्जाम है तो आज मैं एक दो घंटे की प्रैक्टिस क्लास आपको दे दूंगा पूरा कंप्लीट, उसमें मैं पूरे सर्वे का ओवरव्यू दे दूंगा। लेकिन उसके लिए आप जो और एग्जाम में बेहतर करना चाहते हैं तो नोट्स तो है ही, और नोट्स के अलावा आप कई देखिए, कई बच्चे कह रहे हैं सर छोटे-छोटे जो थियोरेटिकल सब्जेक्ट हैं उनका नोट्स, कई नोट्स ऐसे हैं जो इंस्टीट्यूट में पढ़ाए नहीं जाते हैं, जैसे अब कोचिंग वगैरह में वो पढ़ाए नहीं जाते हैं, तो उनके लिए मैं नोट्स और प्रिपेयर तो करवा दूंगा, अगले साल से या अगले सेमेस्टर से आपको नोट्स मिलने लगेंगी। इस सेमेस्टर में जब मैं लेक्चर जो शुरू किया हूँ तो पहले मेरा मोटिव है कि जो ज़रूरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं जिसमें बैक ज़्यादा लगती है वो आपको पहले आप तक पहुंचा पाऊँ। उसके बाद जब सारे हर सेमेस्टर के लोगों का हर एक सब्जेक्ट का नोट्स और वीडियो लेक्चर मिलेगा, लेकिन पहले मेरा टारगेट है उन सब्जेक्ट्स को क्लियर करना जिसमें बच्चों को दिक्कत होती है, उनका बैक लग जाता है, उन सब्जेक्ट्स को क्लियर करूंगा। उसके बाद मैं आपके सारे धीरे धीरे क्लियर करूंगा। लेकिन फिलहाल इस सेमेस्टर में जो थियोरेटिकल सब्जेक्ट हैं ज़्यादातर उसको अपने से ही पढ़ते हैं बच्चे, थोड़ा खुद से पढ़ने की आदत डालिए। कुछ लोगों का और जो सुझाव वगैरह था उनके बारे में बता दूं कि सर आगे हम लोग क्या करेंगे, जैसे अभी आप पढ़ रहे हैं सेकेंड ईयर या फाइनल ईयर में, तो आप आगे की तैयारी के लिए देखना चाहते हैं कि मैं इसके बाद डिप्लोमा के बाद मेरा क्या रहेगा, कैसे करूंगा, उससे रिलेटेड एक वीडियो मैं आप लोगों को बना करके चैनल पर डाल दूंगा, उसको देखिएगा। उसमें बहुत ही ये, ये क्वेश्चन जिसने भी पूछा वो बहुत ही बेहतरीन मुझे लगा ये क्वेश्चन कि कम से कम वो सजग है, डिप्लोमा के बाद हमें क्या करना है उसकी, उसकी जानकारी लेने की इच्छा है, इसका मतलब वो सेंसिटिव है उस चीज़ को लेकर के। जो लोग लेक्चर सुने बिना केवल नोट्स के चक्कर में पड़े हुए हैं वो अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार रहे हैं।
ध्यान से समझिए, लेक्चर और वीडियोस का मतलब होता है आपको सब्जेक्ट को समझाना। मैं लिख लिखूँगा नहीं एक एक सब्जेक्ट, आप सुनिए और उसको लिखने की आदत डालिए। हो सके तो जो मैंने बोला उसको खुद से लिखिए नोट्स पर, पेन कॉपी उठाइए, कान में लगा के सत्यनारायण भगवान की कथा नहीं चल रही है यहाँ पे, ठीक है। उसको पूरा पढ़िए तब आपको, एक बार सुने हैं तो दोबारा उसको लिखने का प्रयास करिए। मैं सिखा रहा हूं आपको चीजों को, और नोट्स के फॉर्म में चाहिए तो वो नोट्स में लिखा हुआ है, ठीक है। आज मैं प्लेन टेबल सर्वे स्टार्ट करूंगा और पूरी उम्मीद है कि मैं इसको आज के आज खत्म भी कर दूंगा। तो चलिए ध्यान से जरा इसको हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं, क्या है कैसे है। अभी तक आप लोगों ने जो भी सर्वे पढ़ा सब में मेन उद्देश्य क्या था बताइए। बार बार मैं पूछूंगा, फिर से चले जाइए पीछे। पहला लेक्चर मैंने बताया था कि सर्वे का मेन उद्देश्य होता है किसी जगह का नक्शा बनाना, समझ गए, किसी जगह का नक्शा बनाना। अब नक्शे का अर्थ क्या होता है समझिए। अगर आपको नक्शे का मतलब आप ट्रेवर्जिंग करेंगे, बेसिकली ट्रेवर्जिंग का मतलब हुआ कि कोई बंद घेरा आपको तैयार करना है, ठीक है। कैसे, आपकी ये बाउंड्री है, इस जगह का आपको मैप बनाना है, तो मैप में आप जगह जगह पर स्टेशन पॉइंट्स बनाएंगे, उन स्टेशन पॉइंट्स के बीच की दूरी मापेंगे, उनके बीच का एंगल मापेंगे। फिर अगर दूरी और एंगल पता हो तो कोई भी आकृति कागज पर बनाई जा सकती है। आप जानते हैं कि आप कुछ सेंटीमीटर की लाइन, फिर कुछ एंगल पर दूसरी लाइन, तीसरी लाइन, इस तरह से करते करते आप मैप बना देंगे। तो एक बात बताइए, जब मैं आपको चेन सर्वेइंग समझा रहा था या कंपास समझा रहा था तो मैंने आपको बताया था कि जब मैप बनाना होता है तो जैसे फील्ड में गए, लाइन की मेजरमेंट आपने ले ली, जैसे लाइन ए बी है, बी सी, सबको माप के आपने फील्ड बुक में लिख लिया। ध्यान समझिएगा, आपने किस में नोट किया उसको, फील्ड बुक में नोट कर लिया, फील्ड बुक में नोट कर लिया, ठीक है। और उसके बाद आप इस फील्ड बुक में क्या रहता है, लाइंस का, लाइंस का क्या रहता है, डायरेक्शन रहता है कि किस डायरेक्शन पर लाइन है। फिर उसका क्या रहता है, उसका लेंथ रहता है। डायरेक्शन का मतलब बियरिंग होता है, समझ लीजिए कंपास में। अगर आपको कोई मैप बनाना है तो किसी लाइन का क्या चाहिए, डायरेक्शन यानी बियरिंग, उसका लेंथ, यही दोनों चाहिए, फिर बन जाएगा। जो लोग अभी ये सोच रहे हो सर आप तो कह रहे हैं बन जाएगा, बना के नहीं दिखाए, असल में इंतजार करिए, फाइनल ईयर में आपको मिलेगा एक ट्रैवर्जिंग जो है वो एक टॉपिक ही है, हो सकता है आपके डिप्लोमा में ना हो, लेकिन आगे के एग्जाम में ट्रैवर्जिंग एक टॉपिक ही है। कैसे नक्शा बनता है उसके बारे में जो डिटेलिंग करनी है ना, वो उसमें और ज़्यादा क्लियरिटी की गई है, बहुत डिटेल में उसमें बात की गई है। तो थोड़ा बस इतना तो हम समझ ही गए हैं कि एक लाइन हम ऐसे खींचेंगे, इसकी माप हमको पता है, सपोज करें फील्ड में हमने मापा था तो उतना मीटर कागज पे आके खींच दिए, आर एफ से छोटा कर लीजिएगा, खींच लिए। फिर उसके बाद आप किस किसी एंगल पर दूसरी लाइन होगी, फिर किसी एंगल पर तीसरी लाइन होगी, तो धीरे धीरे ट्रेवर्स क्या होगा आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो आपको क्या क्या चीज की जरूरत पड़ी, फील्ड बुक की जरूरत पड़ी। फील्ड बुक में उस लाइन की डायरेक्शन और उसका लेंथ दिया गया था, और कौन कौन सी चीजें और थी बताइए, ऑफसेट दिए गए थे। ये सारी चीजें फील्ड बुक में थी तभी तो आप नक्शा बना पाए। मतलब आपने ऑब्जर्वेशन किया, क्या किया बताइए? ऑब्जर्वेशन किया और उसके बाद आपने ऑफिशियल वर्क किया। ऑफिशियल वर्क में जो नक्शा बनाने का काम था वो आपने कहाँ किया? ऑफिस में। जबकि ऑब्जर्वेशन यानी प्रेक्षण लेने का काम आपने कहाँ किया? फील्ड में। लेकिन प्लेन टेबल एकमात्र ऐसा सर्वे है जिसमें ऑब्जर्वेशन और प्लॉटिंग एक साथ की जाती है फील्ड में ही। मेन अंतर क्या समझ में आया हमको? अभी तक क्या हो रहा था? ऑब्जर्वेशन हो रहा था फील्ड में और आपकी जो प्लॉटिंग हो रही थी, प्लॉटिंग मतलब मैप बनने का जो काम हो रहा था वो कहाँ हो रहा था? ऑफिस में। But plane table is the survey in which observation and plotting are done simultaneously in the field. इसका मतलब प्लेन टेबल ऐसा सर्वेइंग है जिसमें ऑब्जर्वेशन और प्लॉटिंग फील्ड में साथ-साथ की जाती है। समझ में आ गई चीजें कि प्लेन टेबल क्या है, कैसे की जाती है कि देखिए, जैसे आप यहाँ से चेन से फैला के दूरी माप रहे थे तो उसमें भी दूरी माप लेंगे, लेकिन उसको वहीं पर खींच लेंगे। कैसे? ड्राइंग बोर्ड पर। उसके बारे में हम लोग समझेंगे कैसे करेंगे। फिलहाल बस इतना समझ में आया कि इसमें, इसमें जो है फील्ड में ही सारा काम हो जाएगा, उसमें जाने में बात जो है फील्ड वाला ऑफिस वाला काम नहीं रह जाएगा। तो फिर इस, इस प्रणाली के कुछ फायदे नुकसान भी होंगे। जैसे देखिए, फायदे में अगर गिनने लगे कि प्लेन टेबल के क्या-क्या फायदे हैं, तो प्लेन टेबल करने से ये फायदा कि दोनों काम साथ-साथ करेंगे तो काम कैसा होगा? फास्ट होगा काम, बहुत ज्यादा फास्ट हो जाएगा कि नहीं, बात के लिए कोई दिक्कत नहीं रह जाएगी, फास्ट हो जाएगा इसमें काम बहुत ज्यादा। और इसके अलावा दूसरा चीज देखिए ध्यान से, फास्ट होने के अलावा कोई और विशेष फायदा है भी नहीं अगर देखें तो, बाकी सारे नुकसान ही हैं, यही मूल फायदा है इसका। अब इसको और हम बड़ा करके खींच सकते हैं, आपकी किताबों में दो चार पांच लाइन में लिखा होगा कि ये हो जाता है वो हो जाता है ऐसे, लेकिन मूल बस यही होता ही है, एक ही चीज होती है कि काम बहुत ही फास्ट हो जाता है, सारा का सारा काम फील्ड में ही कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, दूसरा एक और फायदा होता है, जैसे बाकी सर्वे में जो काम आपने फील्ड में ऑब्जर्व किया फिर अगले दिन के लिए उसमें जाना पड़ता है। जैसे मान लीजिए काम बीच में ब्रेक हुआ है तो खूंटी वगैरह धंसा के आप छोड़ के चले आते हैं, रात हो गई मान लीजिए, सुबह फिर जाएंगे तो लाइन वगैरह अगर आप बनाए हैं तो उसके मिटने का डर रहता है। जैसे कोई लाइन आपने एबी पर चूना गिराया है या फिर चेन फैलाई है तो उसको मिट जाने का डर रहता है। लेकिन प्लेन टेबल में ऐसा कोई दिक्कत नहीं, क्यों? क्योंकि प्लेन टेबल में करते करते ही सीधे नक्शा बन रहा है, तो फिर दोबारा उस जगह पर जाने की आपको जरूरत भी नहीं है। समझ में आ रही बातें? तो सारा का सारा जो फील्ड होता है वो आपके नज़रों के सामने है, जो ड्राइंग बनती है वो भी आपकी नज़रों के सामने है, इसलिए ये फास्ट है। और दूसरा, इसमें डेटा छूट जाने की संभावना कम रहती है, क्योंकि सब कुछ नज़रों के सामने होता है, ठीक है। तो एक एग्जैक्ट क्लियर व्यू बन पाता है उस पूरे फील्ड का आपके आंखों के सामने। तो हमें पता चला ये सब इसके क्या है, फायदे हैं। नुकसान क्या है? नुकसान यह है कि Plane Table, जैसे आपने चेन लेकर के दूरी मापी फील्ड वगैरह में, तो उसको फिर बाद में जाके प्लॉट किए कागज पे, कागज तो फील्ड में था नहीं, लेकिन अगर बारिश वारिश होने लगी या फिर कोई धूल धक्कड़ चलने लगा, तो क्या वो कागज रख के फील्ड में ही खींचना, बताइए वो फायदेमंद होगा? वो तो हो ही नहीं पाएगा, ड्राइंग सीट आपकी खराब हो जाएगी। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखिएगा कि इस ये जो है खराब मौसम में नहीं किया जा सकता, Plane Table खराब मौसम में नहीं किया जा सकता। दूसरा चीज इसका नुकसान क्या है? दूसरा नुकसान यह है कि अगर कोई चीज करते समय छूट गई उसमें फील्ड में, सपोज कोई खसका था जो छूट गया, तो इसमें क्या होता था कि फील्ड बुक देख करके नक्शा बार बार बना सकते थे आप। इसमें फील्ड बुक अगर आपके पास है तो एक आदमी को दे दिए, उसने फील्ड बुक में जितनी लाइन की माप वगैरह लिखी थी उससे नक्शा बना दिया, फिर उसी फील्ड बुक से दोबारा भी नक्शा बन सकता है, उसी फील्ड बुक से बाद में। इसमें केवल एक ही बार नक्शा बनता है, फिर उसी नक्शे से नक्शा बनता है। तो अगर एक में गड़बड़ी हुई तो सब में गड़बड़ी हो जाएगी। आ इसमें क्या होता है, फील्ड बुक में अगर रीडिंग सही हो तो नक्शा एक आदमी गलत भी बनाएगा तो दूसरा आदमी सही बनाएगा। तो ये सारी चीजें हैं फायदे और नुकसान की, ठीक है। तो आप इन फायदे नुकसान को थोड़ा बुक से भी सहारा लेके पढ़िए, पॉइंट्स हैं उनको बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं, आप सोचेंगे खुद, जब इसको पूरा पढ़ेंगे तो आपको फायदा नुकसान खुद ही समझ में आ जाएगा। तो मैंने आपको बता दिया कि Plane Table क्या है। पहला चीज कि ये बाकियों से क्यों अलग है, क्योंकि बाकियों में फील्ड वर्क होता है फिर ऑफिशियल वर्क, इसमें फील्ड में ही दोनों काम हो जाते हैं, इसलिए बाकी सर्वे से क्या है, अलग है। अब देखते हैं क्या इसमें अलग है, ठीक है। इसमें तो देखिए प्रिंसिपल इसका क्या होता है उसके बारे में मैंने समझ लिया कि पहली बात कि इसका मेन जो मैंने बताया कि field work and plotting are done simultaneously, मतलब दोनों साथ साथ किए जाते हैं। इसका जो प्रिंसिपल होता है वो होता है पैरेललिज्म का। पैरेललिज्म का मतलब क्या होता है इसमें देखिए, अगर आप सपोज करिए फील्ड में आप खड़े हैं, इस जगह पर कहीं पे खड़े हैं, तो आपको मिलता है, ये कैसे पैरेललिज्म पर काम करता है आपको थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा। इसमें इंस्ट्रूमेंट को समझ लेते हैं, इक्विपमेंट्स को, उसके बाद ये और ज्यादा क्लियर हो जाएगा पैरेललिज्म क्या है, ठीक है। पढ़ा बताने को तो मैं पहले ही बता सकता हूँ, लेकिन इनको पढ़ लेंगे तो बड़ा आसानी रहेगा। एक चीज इसमें यूज होती है Plane Table. Plane Table क्या होता है, तो ड्राइंग बोर्ड अपना आप देखें जिस पर ड्राइंग रख के बनाते हैं, बस उसी टाइप का Plane Table होता है, ठीक है ना। Plane Table ऐसे है, मान लीजिए ये आपका Plane Table है, ठीक है, ऐसे, ठीक है। इस, इसमें अब ये Plane Table क्यों कहें इसको, ड्राइंग बोर्ड क्यों नहीं कह दिए, क्यों? एक तो प्लेन होता है, ठीक, दूसरा चीज ट्राइपॉड को नीचे इसको कसने की व्यवस्था होती है। ये आपका ट्राइपॉड है ना, तो ट्राइपॉड इसको देखेंगे अगर ऐसे तो ये ऐसे दिखाई देगा अगर, ऐसे बोर्ड आपका है तो बोर्ड में नीचे व्यवस्था होती है, इसको ऐसे ट्राइपॉड पे रख करके कसा जा सकता है, ठीक है। कसने के बाद इस, इसमें इसको ऐसे रोटेट करा सकते हैं हॉरिजेंटल प्लेन में। हॉरिजेंटल प्लेन में ये रोटेट कर सकता है। अब एक चीज और समझिए, जब रोटेट कर सकता है ना तो बोर्ड का साइज कई आप समझिएगा, Plane Table क्या होता है, तो ड्राइंग बोर्ड की तरह ही एक बोर्ड होता है जिसकी साइज अलग-अलग माप की होती है, लेकिन ज्यादातर किस माप का चलता है, देखिए पचहत्तर, साठ, और जो मोटाई होती है इसकी, वो ये जो मोटाई होती है इसकी यहाँ से यहाँ तक, वो दो एम एम, दो सेंटीमीटर की होती है, ठीक है। ये सब सेंटीमीटर में है, पचहत्तर, सात और दो सेंटीमीटर की इसकी मोटाई होती है। तो ये Plane Table की साइज हो गई पचहत्तर, साठ और दो सेंटीमीटर। अब एक चीज को समझिएगा यहाँ पे, सपोज हम किसी जगह पर इस टाइप से कोई मैप है, ऐसे कोई मैप है हमारा, ठीक है, यहाँ पर खड़े हैं, ठीक है, Plane Table हमारा यहाँ पे ऐसे रखा हुआ है, ठीक है, Plane Table यहाँ पे रखा हुआ है। तो अगर स्टेशन ए के ऊपर ए है, ये बी है, सी है, डी है और ये ई है, आप ए पर खड़े होकर के, ए पर सपोज करिए स्टेशन ए पर आए, ए पर आप जमीन पर, जमीन पर स्टेशन ए है। अब ए बी सी डी क्या है, स्टेशन, स्टेशन के ऊपर धंसी होती हैं खूंटियां। अब ये क्या है, खूंटी वगैरह सब इसके बारे में मैंने बता रखा है आपको, ठीक है। ए बी सी डी आपकी स्टेशन बन गए और ए पर आप Plane Table लेके ऐसे खड़े होंगे तो Plane Table को ऐसे कस लिया आप ट्राईपॉड पे, और ट्राईपॉड पर कसने के बाद अब एक पॉइंट आप ढूंढे ए, कैसे ढूंढेंगे उस पॉइंट को, तो एक चीज जान लीजिए, अगर देखिए ये रखा हुआ है ट्राईपॉड, ट्राईपॉड के नीचे सपोज करिए खूंटी है, खूंटी पर स्टेशन ए है, ठीक है, स्टेशन ए है, तो इसके साथ मिलता है you fork और प्लम बॉब। जैसे देखिए एक इस टाइप से यू कांटा होता है, यू कांटा का मतलब क्या होता है ध्यान समझिएगा, इस टाइप से होता है यू कांटा। यू कांटा का मतलब होता है ये इस टाइप से होता है ऐसे, ठीक है। आप इसको जब ले जाएँगे Plane Table पर स्टेशन, जैसे देखिए इसको इसके अंदर ही होता है कि इसको जब इसमें ऐसे पहनाएँगे तो चिमटे की तरह होता है, you type का शेप बनाता है, इसलिए यू बोलते हैं इसको, ठीक है। तो जब इसको इसके अंदर ले जाएँगे तो जैसे ही ये, ये इसके ऊपर आएगा ना, ऐसे ऐसे इसके ऊपर आएगा ऐसे, तो इसके साथ देखिए ये इसके ऊपर आ गया तुरंत, इसका पॉइंटर स्टेशन ए के ऊपर, तो इसके साथ जुड़ा हुआ ये हिस्सा यहाँ पर पॉइंट करेगा ऊपर, किस पर, सीट पर। आप जब आपका जो लकड़ी का टेबल है ना उसके ऊपर आप ड्राइंग सीट लगा लेते हैं, ड्राइंग सीट को सेलो टेप वगैरह से चिपका देते हैं। तो मान लीजिए आपका Plane table हुआ, प्लेन टेबल के ऊपर आपने अपनी ड्राइंग सीट जो है कागज की वो आपने बिछा ली। तो आप उस कागज पर देखिए स्टेशन ए अगर यहाँ पर है तो वो ए देखिए ठीक स्टेशन पर इसके यहाँ बन गया कि नहीं बन गया। ऊपर यहाँ पर एक निशान लगेगा इस पॉइंटर से, और जहां पर वो निशान लगेगा ना प्लेन टेबल पर, वहीं पर आप लिख लीजिए स्मॉल ए। स्मॉल ए क्यों लिखे हैं आप? क्योंकि आप स्टेशन ए के ठीक ऊपर आ गए, मतलब आप जो पॉइंट इस समय आपके ड्राइंग शीट पर है ना वो ठीक कैपिटल, देखिए हमेशा एक चीज का ध्यान रखिएगा, फील्ड में स्टेशन का नाम हमेशा कैपिटल ए से लिखा जाता है, लेकिन जब प्लेन टेबल पर उसको बनाते हैं तो स्मॉल ए से दिखाते हैं। ये बात सोचिएगा मैंने गलती से लिखा है। कभी भी Plane Table Surveying करते समय ड्राइंग शीट पर जो नाम लिखे जाते हैं वो स्मॉल लेटर्स में यूज किए जाते हैं, जबकि फील्ड में वही स्टेशन कैपिटल ए से यूज किए जाते हैं। तो फील्ड में कैपिटल ए है, ऊपर पॉइंटर से निशान बना, तो बताइए इस इक्विपमेंट को क्या कहेंगे जो है you fork, मतलब यू कांटा और उसके साथ लगा हुआ ये साहुल यानी प्लम बॉब। तो इसको कंबाइंडली क्या कहते हैं हम लोग, U fork and plumb bob. Plane table क्या है आपने समझ लिया। अब देखिए ध्यान से, चलिए आपका स्टेशन ए इस जगह पर आ गया। अब ए से सपोज करिए जैसे ऐसा कुछ रहा है, ये देख रहे हैं, ये, ये डस्टर आपको दिख रहा है। डस्टर में सपोज करिए कि यहाँ पे इस सिरे पर एक फलक ऐसे लगी हुई है। फलक मतलब समझिएगा इस टाइप से एक वेन, जैसे कंपास में देखे थे ना एक खड़ी ऐसे पट्टी निकली थी इधर भी और इधर भी, इसी तरह एलिडेड में भी। एलिडेड कैसा होगा, तो एक समझिए सिंपल ऐसे पटरी है, एक सिंपल ऐसे पटरी है, ऐसे सिंपल पटरी है जिसके इन हिस्सों में देखिए ऐसे है, ऐसे, ठीक है, आप देख लिए होंगे इन हिस्सों में इसके दोनों तरफ वेन्स लगी हुई हैं। मतलब अगर आप यहां से ऐसे देखें, अगर अपनी आंखों से ऐसे देखें आप इसको, तो इससे होते हुए एकदम ठीक इसके सामने आप देख सकते हैं। ऐसे देख लिए, इसको बोलते हैं हम लोग एलिडेड। एलिडेड जो होता है वो दो टाइप का होता है, एक होता है प्लेन एलिडेड, एलिडेड प्लेन एलिडेड, और दूसरा होता है टेलीस्कोपी एलिडेड, टेलीस्कोपिक एलिडेड, ठीक है। अब ये दोनों क्या है अभी आपको थोड़ी देर में समझ में आ रहा है। ये एक प्लेन एलिडेड है जो स्केल है, स्केल कहाँ कितना रहता है, लगभग 75 सेंटीमीटर से लेके 80 सेंटीमीटर, वो भी मैंने ज़्यादा बोल दिया, 80 क्या मैं बोलूँ, ये समझिए 60 सेंटीमीटर, 60 से 75 सेंटीमीटर, 60 से 75 सेंटीमीटर का एलिडेड होता है, ठीक है। ये फिर भी ज़्यादा है काफ़ी, 50 तक भी हो सकता है। मान लीजिए ये स्केल है, एक लंबी ऐसे पटरी है, पटरी के एक सिरे पर I when है, इसको वेन मतलब फलक होती, कोई खड़ी चपटी पत्ती को वेन बोल सकते हैं। तो ये कौन सी पट्टी हुई, ये हुई I when, और ये हुआ ऑब्जेक्ट when. Object when आपको अगर अभी समझ में नहीं आ रही चीजें तो थोड़ा चिंता मत करिए, अभी देखते जाइए, धीरे धीरे सब क्लियर हो जाएगा। एक ही एक ही वीडियो में पहले मैं इन चीजों को हल्का हल्का समझाऊंगा, फिर एक ही साथ मिला दूंगा, आप बस देखते रहिए चीजों को। तो मैंने बोला कि ये एलिडेड है, एलिडेड में जब आप इधर से देखेंगे तो इससे होते हुए, जैसे कंप-, जो आप कंपास देखते थे इसमें से देख रहे थे तो आर पार देखते हुए एकदम सीधा देख ले रहे थे, सेम कहानी इसमें भी है कि आप बिल्कुल सीधा देख सकते हैं। अब एक चीज बताइए, अगर आप इस तरह से Plane Table ले हैं और स्टेशन ए आपने उतार लिया है, अब ए है, अब जमीन पर देखिए क्या होगा। जमीन पर तो मान लीजिए यहाँ हमारे ठीक नीचे ए है, इधर बी है, सी डी ई एफ, इस तरह से ऐसे घुमा हुआ होगा घेरा मान लीजिए। तो आप ए से स्टेशन ए को तो इस पर निशान लगा चुके हैं ना, अगर आप एलिडेट से देखें ऐसे ए को, ए यहाँ पे लगा है किस पर, Plane Table के ऊपर ड्राइंग शीट पर एक पॉइंट लगा लीजिए जिस पर स्मॉल ए बना लीजिए, स्मॉल ए बना लीजिए। अब ए से जो बी गया है ना उधर, बी पर यहाँ खूंटी धंसी होगी ना, यहाँ पर बी पर रेंजिंग रॉड धंसा होगा, यहाँ सी पर भी धंसा रह सकता है, या कोई जा, चला जाए रेंजिंग रॉड लेके। आप इसको ऐसे जब देखेंगे तो सपोज करिए बी से, तो इससे एक लाइन नहीं निकाल सकते हैं। कैसे? इसका जो ये स्केल टाइप का है ना, देख रहे हैं, इसका एक ये यहाँ से जो पूरी पटरी है उसका एक सिरा ना ऐसे ढालू होता है। मान लीजिए ये डस्टर है तो आपको ये काफी मोटा दिख रहा होगा, लेकिन इसका एक सिरा अगर ऐसे काट के इससे मिला दिया जाए, ऐसे तिरछा हो जाए, तो उस तिरछे को जो ये, ये तिरछा होता है ना, अब इसमें दिखाई नहीं देगा कि कैसे स्लोपी है, इस तिरछे वाले को जो कटा हुआ होता है ना, स्लोपी, स्लोपी एज जो होता है इसका, जो ढालू सिरा होता है, उस एज को हम लोग फिडूसियल एज बोलते हैं, फिडूसियल एज, या इसी को हम लोग फिडूसियल एज की जगह दूसरा नाम वर्किंग एज भी बोलते हैं, वर्किंग एज। वर्किंग एज क्यों? क्योंकि इसी से वर्क किया जाता है। जब आप इसको देख रहे थे वेन से, तो एक से चिपकाए थे, ए से इधर की तरफ खींचेंगे जब इसको, तो बी की तरफ एक लाइन जाएगी। ध्यान समझिएगा, ए से बी की तरफ आपने एक लाइन खींच दी, ध्यान समझिएगा एकदम, ठीक। अब ए, ये लाइन ऐसे गई है, तो सपोज करिए फील्ड वाली लाइन के ठीक ऊपर है कि नहीं, आप ए यहाँ था, उस ए को ऊपर ले आए और उससे बी की तरफ लाइन खींच दी है, तो ए बी खींच गया। अब अगर Plane Table को उठा के बी पर ले जाएं और फिर बी से सी को देखें, तो देखिए बी से सी की तरफ खींच देंगे। तो इसी तरह अगर हम सबको तैयार करते चले जाएं तो पूरा ड्राइंग जैसे जैसे फील्ड में था वैसे बन नहीं जाएगा। बस एक दिक्कत आएगी अभी, उसके बारे में बताऊंगा अभी। सपोज करिए यहां से ए से बी आपने खींचा था ऐसे, ठीक, आप Plane Table को उठा के बिल्कुल ऐसे ही उठा के ले गए और रखें बी पर, तो बी पर कैसे रखेंगे? तो एक चीज ध्यान रखिएगा, जैसे मान लीजिए यहां से यहां तक बी तक की दूरी आपने चेन से मापी, कोई फील्ड में बंधु है आपका, वो माप लिया 100 मीटर की दूरी पर है, ए से बी 100 मीटर की दूरी पर है। जब आप कागज पे लाइन खींचेंगे तो 100 मीटर तो खींचेंगे नहीं, आप मान लीजिए एक बटा दो सौ किए या एक बटा चार सौ पर बना रहे हैं तो ये लाइन आप कुछ कम ही खींचेंगे। जब इसको ऐसे कम खींचेंगे तो कितना खींचेंगे? अरे फील्ड वाला आपको माप के बताया है, जैसे देखिए Plane Table में खींच तो दिए आप, लेकिन कितना लंबा तक खींचेंगे, इसका पूरा यहाँ से यहाँ तक थोड़ी खींचेंगे। इस पर निशान बने होते हैं, ये जो ढालू सिरा है ना, फिडूसियल एज या वर्किंग एज, इसको हिंदी में कार्यकारी सिरा भी कहते हैं। इस पर निशान बने होते हैं सेंटीमीटर मिलीमीटर के। तो जब आप इसको लाइन को ऐसे ए से बी की तरफ खींचेंगे तो कितना सेंटीमीटर या मिलीमीटर खींचेंगे, उसके लिए आपको जो फील्ड में दूरी है उसको मापिए और कैलकुलेटर से उसको कम कर लीजिए। जैसे एक बटे बिल्डिंग ड्राइंग जैसे बनाते थे तो कमरा पाँच मीटर का होता था, तो आप उसको छोटा करते थे ना, उसी तरह उसको छोटा करके कागज पे खींच लीजिए। अब खींचने के बाद ये विशेष ध्यान रहे कि आप इसको लेके जब वहां जाएंगे तो जो दूसरा, यहाँ तो ए वाला चिपका था, ए से खींचे बी की तरफ, ए से बी की तरफ खींचे तो बी यहाँ पे बना लिए कागज पे, हालांकि बी अभी आगे है लेकिन बी यहीं बना लिए। अब इसको उठा के जो यहाँ बी बनाया उस बी को ले जाके ना स्टेशन बी पर रखिए। स्टेशन बी मतलब जहां स्टेशन बी सच में है, पूरा ट्राइपॉड वगैरह उठा के ले जाइए, पूरा टेबल वहीं पर सेट करिए। आ सेट करके फिर उस बी से उधर से सी की तरफ देखिए और सी की तरफ, लेकिन उस दौरान ये ध्यान रहे कि Plane Table ऐसे यहां था ना तो ऐसे ही वहां चला जाए। अगर ऐसे हिल गया, लाइक अगर यहां से ऐसे हम लाइन ऐसे ए बी है और वो ऐसे हो गई, या बी को लेकर रखें अभी ऐसे घूम गया तो फिर सी इधर देखेंगे तो इधर जाएगा। मतलब एक चीज ध्यान रखिएगा, Plane Table अगर यहाँ ऐसे रखा है, ध्यान से देखिएगा, ए यहाँ पे है, इधर की तरफ अगर है तो फिर ये वाला पॉइंट ऐसे रखें कि ये Plane Table जस का तस उठ के यहाँ चला जाए, जैसे का तैसा उठ के यहाँ चला जाए, फिर जैसे का तैसा यहाँ चला जाए। जबकि उठाने में ना ये हिल जाता है, जैसे ये ऐसे है तो यहाँ जाके हो सकता है थोड़ा सा ऐसे हो जाए, थोड़ा सा ऐसे हो जाए। ये सब चीजें क्या हो रही हैं, जैसे का तैसा रखा गया, जगह बदले, लेकिन ये जो अब इसका जो पोजीशन है ना, इसका जो ओरिएंटेशन है ना, वो ना बदले। अब ओरिएंटेशन क्या होता है, यही मेन मुद्दा है, इसी के बारे में बात करनी, ये बहुत परेशान करता है। अभी मैं वर्ड नाम लेना नहीं चाहता था लेकिन ले लिया मैंने। अब मैं बता रहा हूं आपको ओरिएंटेशन धीरे धीरे समझ में आएगा क्या होता है। फिलहाल ये तो समझे आप कि Plane Table के ऊपर लगती है ड्राइंग सीट, ड्राइंग की सीट के साथ जुड़ा होता है एक एलिडेड, जुड़ा नहीं होता है मतलब एलिडेड उसके साथ रहता है काम करने के लिए। तो इक्विपमेंट में पहला चीज हुआ Plane Table. अब ट्राइपॉड को हम इक्विपमेंट में भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने फर्जी के नाम नहीं लिखे हैं, ठीक है। एलिडेड क्या हुआ, एलिडेड मतलब लाइन खींचने के लिए जो एक हम लोगों को मिलता है जिससे हम लोग दृष्टि रेखा को स्थापित कर सकते हैं, by help of which we can establish the line of sight, ठीक है ना, जिससे हम दृष्टि रेखा बना सकते हैं उसको एलिडेड बोलते हैं। एलिडेड की मदद से ही है लाइनें खींची जाती हैं। किस एलिडेड में जो कार्यकारी सिरा होता है वर्किंग एज, उसकी मदद से लाइन खींची जाती है, ठीक है। वर्किंग एज से आपने लाइन खींच लिया और वर्किंग एज से अगर आप लाइन खींच रहे हैं, इस चीज का ध्यान रखिएगा, वर्किंग एज से अगर आप लाइन खींच रहे हैं तो हो कितना दूर तक आप देख सकते हैं बताइए। मान लीजिए ए यहाँ पे है तो बी बहुत दूर रहा तो, बी बहुत दूर रहा तो हो सकता है यहाँ से इसे देखने पे आर पार बी बहुत दूर रहे स्टेशन, वो दिखाई ही ना दे। तो इसके लिए इसी एलिडेड के साथ कई बार इस टाइप से टेलीस्कोप ऐड कर दी जाती है, टेलीस्कोप ऐड कर दी जाती है। तो देखने वाला काम वेंस से ना हो करके किससे किया जाता है, टेलीस्कोप से। अब इसका डायग्राम वगैरह जो है ना वो आपसे पूछेगा नहीं एग्जाम में कि टेलीस्कोप का डायग्राम बनाइए। इसको बस जानना है कि जब एक सिंपल एलिडेड, प्लेन एलिडेड को सिंपल एलिडेड भी कहते हैं, सिंपल एलिडेड के साथ दूरबीन जोड़ दी जाती है तो उसको हम लोग टेलीस्कोपिक एलिडेड कहते हैं। प्लेन टेबल आपने समझ लिया ना क्या होता है, पचहत्तर गुणा सात गुणा दो एम एम का एक प्लेन टेबल होता है जो जिस पर ड्राइंग शीट रखकर ड्राइंग बनाई जाती है। एलिडेड लाइन ऑफ साइट स्थापित करने के लिए होता है, जो दो प्रकार का हो सकता है, एक सिंपल या प्लेन एलिडेड, दूसरा टेलीस्कोपिक एलिडेड। ठीक है, सिंपल एलिडेड की तरह ही टेलीस्कोपिक एलिडेड होता है, बशर्ते उसमें दृष्टि रेखा के लिए टेलीस्कोप लगी होती है जो दूर तक देख सकती है, साथ साथ ये ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज दूरियाँ भी माप सकती है। मतलब यहाँ से यहाँ तक की दूरी यहीं से देखे देखे आप बता देंगे बिना नापे। अब कहेंगे सर ये कैसे, तो इसके लिए आपके सिलेबस में अभी फाइनल ईयर में आपको मिलेगा टैकोमीटर, तब बात करेंगे हम इसके बारे में। ठीक है, बस अभी इसलिए ज़्यादा, अब मान लीजिए टेलीस्कोप से देखना तो समझ में आ रहा था आपको, लेकिन दूरी मापना, दूरी मापने वाला काम टैकोमीटर करता है और वो टैकोमीटर ही लगा होता है, वो टेलीस्कोप नहीं होती है, केवल एक सिंपल टेलीस्कोप नहीं होती, उसके साथ टैकोमीटर ऐड होता है। तो मैं इसके बारे में आपसे पूछेगा भी नहीं और मैं आपको अगले, जो आपका अगला सेकंड SURVEY होगा उसमें बात करूँगा इसके बारे में, जो उसी में है भी इसके बारे में। ठीक है, तो प्लेन टेबल समझ गए, एलिडेड क्या होता है समझ गए, यू फॉर्क क्या होता है आपने समझ लिया, यू फॉर्क का काम क्या है, अगर इस स्टेशन को इसके ठीक ऊपर ले आ रहे हैं तो इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं सेंटरिंग करना। सेंटरिंग करने का मतलब होता है जो स्टेशन फील्ड में है उसके ठीक ऊपर नया स्टेशन बनाना, उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं सेंटरिंग। असल में जब भी कोई प्लेन टेबल आप ले जाते हैं ना, तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, इसको पहले तो एकदम प्लेन बनाते हैं, समतल करते हैं। मतलब प्लेन टेबल ऐसे हिल डुल रहा हो या ऊँचा खड़ा हो तो एकदम बिल्कुल प्लेन करते हैं क्षैतिज। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, लेवलिंग में क्या करते थे बताइए, लेवल जब ऐसे झुक जाता था तो उसमें ऊपर एक बबल ट्यूब लगी रहती थी, ट्यूब को दाएँ बाएँ ऐसे घुमाते थे, जब बिल्कुल बीच में आता था तो सीधा हो जाता था। तो उसके साथ वो जो ट्यूब होती है ना, वो ट्यूब ही मिलती है सीधे केवल, जिसको हम लोग स्प्रिट लेवल ट्यूब या पिल बॉक्स ट्यूब बोलते हैं। सपोज करिए एक ऐसे ऐसे गोल्ड सा पूरा एक गोल बॉक्स है बॉक्स में लिक्विड भरा है, एथर अल्कोहल का घोल है, और इसमें एक छोटा सा बबल इस तरीके से बचा हुआ है। तो मान या ऐसा है या फिर ऐसे सीधा ट्यूब है, सीधा ट्यूब में बबल भरा है। अब इसको ले जा, जैसे आपका ये Plane Table है, Plane Table अगर थोड़ा ऐसे स्लोपी है, इस पर ले जाकर रख देंगे हम ट्यूब को, तो ट्यूब में जो बबल होगा ना अपने आप ऊपर चढ़ जाएगा। जब Plane Table को सीधा करेंगे तो बिल्कुल ऐसे जब बबल बीच में आएगा तो समझ लीजिए Plane Table सीधा हो गया। Plane Table बिल्कुल सीधा, उसकी जांच के लिए आपके पास अगर बबल ट्यूब ना हो तो आइए मार्कर देख रहे हैं ये, या कोई बिल्कुल गोल पेंसिल, आप उसको छोड़ दीजिए, Plane Table पे ऐसे रख दीजिए। जब वो किसी तरफ खिसका होगा ना तो अपने आप ये ऐसे लुढ़कने लगेगा। जैसे इस पर रखें, ये स्लोप ही देखिए लुढ़कने लगा, लुढ़क रहा है। अगर ये सीधा होता तो देखिए यहाँ पे ये रुक गया, फिर लुढ़क रहा है, अब इसे सीधा, फिर उधर लुढ़का, फिर इधर सीधा, अब अब बिल्कुल देखिए ये रुक गया। रुकने का मतलब समझ रहे हैं, इस समय हम बिल्कुल क्षैतिज हैं। हालांकि वो उतना आसान अच्छा नहीं होता है क्योंकि इसमें फ्रिक्शन होता है, तो कई बार हल्का स्लोप रहेगा तब भी रुक जाएगा। तो हमारे लिए बेस्ट क्या है, स्पिरिट लेवल। लेकिन सबसे आसान जो फील्ड में काम करते हैं, पेन या पेंसिल को बिल्कुल ऐसे रख लेते हैं, जिससे पता चल जाता है कि देखिए एकदम क्षैतिज है। अगर हल्का सा लुढ़का तो ऐसे गिर जाएगा मार्कर, ठीक है। तो समझ गए कि लेवल कैसे करते हैं। तो सबसे पहला काम जब फील्ड में हम कई बार पूछता है कि Plane Table के अस्थायी समंजन समझाइए। अस्थायी समंजन का मतलब होता है टेम्पोररी एडजस्टमेंट। तो सबसे पहला काम हम लोग जो करते हैं वो लोग हम लोग करते हैं लेवलिंग, ठीक है। लेवलिंग किसकी मदद से किया जाएगा? स्पिरिट ट्यूब की मदद से। सेंटरिंग किसकी मदद से किया जाएगा? You fork की मदद से। तीसरा काम होता है ओरिएंटेशन, ठीक है। ओरिएंटेशन किससे मदद से किया जाएगा? ट्रफ कंपास की मदद से। ये क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे। कहेंगे सर आप एक ही मिला दिए, मिलाए नहीं है। अब फटाफट खटाफट सुन लीजिए पूरा बात, क्यों हम इसको समझा रहे हैं अभी, क्योंकि पढ़ना सबको अभी डिटेल में है। सबसे पहले हमने Plane Table, क्या काम है, ड्राइंग शीट को अपने साथ रखता है, खींचते समय हमारी मदद करता है, इसकी साइज ये होती है। एलिडेट दो प्रकार के होते हैं, सिंपल या प्लेन एलिडेट, दूसरा टेलीस्कोपिक एलिडेट। ये टेलीस्कोपिक एलिडेट जो होता है लाइन खींचने के साथ साथ क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दूरियां भी माप सकता है। कैसे मापेगा अभी नहीं जानना है। You fork और प्लम बॉब क्या होता है, you fork और प्लम बॉब की मदद से जो जमीन पर स्टेशन है उनको ड्राइंग शीट पर उतारा जाता है। इस प्रोसेस को हम लोग सेंटरिंग कहते हैं। यानी सेंटरिंग किसकी मदद से की जाती है, इसकी मदद से। स्पिरिट लेवल का काम होता है लेवल को बिल्कुल क्षैतिज बनाए रखना, Plane Table को बिल्कुल क्षैतिज बनाए रखना। और उसके लिए हम लोग पिल बॉक्स ट्यूब का, पिल बॉक्स मतलब पूरी गोल होती है और स्पिरिट लेवल मतलब वो लंबी ट्यूब वाला होता है, ठीक है। इसकी मदद से हम लोग कौन सा काम करते हैं, हम लोग लेवलिंग करते हैं। तीसरा ये अगला जो है वो है ट्रफ कंपास। ट्रफ कंपास क्या होता है इसके बारे में मैं जब कंपास शुरू किया हूं, जिस लेक्चर में हल्का सा बताया हूं, आज फिर से जान लीजिए। कंपास का नाम आप सुने हैं, कंपास जो है वो डायरेक्शन मापता था, किसी भी नॉर्थ से किसी चीज का डायरेक्शन कितना है वो कंपास बता देता था। लेकिन जो ट्रफ कंपास होता है ना, वो बिल्कुल केवल नॉर्थ बताता है। जैसे ये है पूरा ब्लॉक, इसी में इसमें एक ऐसे होल होता है, होल से एक पिवेट निकला होता है, पिवेट पे एक निडल ऐसे रखी रहती है जो बिल्कुल ऐसे रहती है। आप इसको हिलाएंगे डुलाएंगे भी तो ये निडल बिल्कुल इधर ही रहेगी। तो जब आप इधर देख रहे हैं तो मतलब आप नॉर्थ नहीं देख रहे हैं। क्यों? क्योंकि निडल इस पर लिखा रहता है ऐसे, देखिए यहाँ लिखा रहता है एन, यहाँ लिखा रहता है एस। जब एन और एस लिखा रहा, यहाँ एन है यहाँ एस लिखा हुआ है, तो निडल जब इस पर है ऐसे बिल्कुल, तब तो आप बिल्कुल नॉर्थ में देख रहे हैं। लेकिन जैसे ही आप इसको घुमाएंगे तो निडल नॉर्थ नहीं दिखाएगी, नॉर्थ तो इधर हो गया और निडल इधर दिखा रही है। तो जब भी आपको देखना हो कि हम नॉर्थ देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं ऐसे, तो आप ऐसा घुमाइएगा कि निडल भी बिल्कुल इसी नॉर्थ को देखने लगे जो यहाँ पे लिखा गया है। तो ट्रफ कंपास का काम क्या होता है? केवल नॉर्थ को शो करना, ये कोई बियरिंग वगैरह नहीं मापता है। I hope आपको इक्विपमेंट समझ में आ गए होंगे, ठीक है। इक्विपमेंट अगर आपको समझ में आ गए हैं तो जरा आगे देखिए क्या प्रोसेस है। इक्विपमेंट्स में आप पेंसिल, रबड़ और मिसलेनियस चीज़ें भी आप लिख सकते हैं। इन, इन, जो इक्विपमेंट्स लिखा उनमें ये सब तो नाम आपने लिया जो मेन मेन इंस्ट्रूमेंट है। अब ट्राइपॉड है, पेंसिल है, रबड़ है, स्केल है, इन सब चीज़ों का नाम भी आप ले सकते हैं उसमें, ठीक है। ले लेंगे तो अच्छा ही रहेगा लिखते समय। देखिए लिखने का जो तरीका है ना, वो आप जो टेन ईयर्स है, सरन आपकी आती है, उन सब चीज़ों से मदद लिया कीजिए, वो ज़्यादा फायदेमंद है। ये समझने के लिए वीडियोज़ हैं, जितना ज़्यादा आप इनको समझे रहेंगे उसको जब पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। आज जो डायरेक्टली सरन के भरोसे चले जाते हैं ना, तो उसीलिए जब फेल होते हैं तो पता नहीं चलता हम लिख के तो आए थे, फेल कैसे हो गए। अरे भाई जब पढ़े रहोगे तब के लिए वो चीज़ें होती हैं, ये नहीं कि आप बिना पढ़े उन्हीं के भरोसे चले गए। एक रात के जो सिकंदर बन जाते हैं आप लोग, वो ऐसा मत किया कीजिए, आगे बहुत समस्या होती है, ठीक है। अब अगली चीज़ देखिए क्या होती है, प्रोसेस है। प्रोसेस क्या होता है इसमें? प्रोसेस का मतलब होता है जो अभी हमने बताया कर करके ना, वो प्रोसेस ही तो समझा रहे थे, लेकिन उस प्रोसेस के दौरान किन चीज़ों का हमें मेन ज़रूरत होता है उस चीज़ को समझते हैं। अब प्रोसेस में इसके जब भी बात करते हैं तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं वही जो तीन हमने समझाया। पहला चीज़ क्या होता है इसमें प्रोसेस में, कोई भी Plane Table लेंगे, लेवलिंग, दूसरा होता है हम लोग का सेंटरिंग, तीसरा जो हम लोग का होता है वो होता है ओरिएंटेशन। अब तीनों क्या होता है फटाफट इनको समझ लीजिए। लेवलिंग का मतलब होता है समतल करना, जो हमने सीख लिया उसको आप फिर से उसी चीज को मैं बोल के समय क्या बर्बाद करूं। सेंटरिंग मतलब फील्ड के स्टेशन को कागज पे उतारना, कर लिया। ओरिएंटेशन नहीं समझे। ओरिएंटेशन क्या होता है ये अलग से पूछता है क्वेश्चन कि what is mean by orientation in plane tabling, what are the various methods of making an orientation. किसी ओरिएंटेशन को स्थापित करने के क्या अलग-अलग विधियां हैं या फिर ओरिएंटेशन है क्या, ये चीजों के बारे में आपको समझाना पड़ता है। Orientation is nothing but Establishing the plane table in such a way that all the lines on the drawing sheet are parallel to or becomes parallel to the lines in the field. ये क्या है नहीं समझे हम लोग। देखिए जब आप Plane Table पर बना रहे थे, सपोज करिए ये आपका फील्ड था, ठीक है ना, फील्ड में ये बड़ी बड़ी लाइनें हैं, ये फील्ड में आपकी लाइन है। सपोज करिए this one is A B C D और ई। तो आप सपोज ऐसे यहाँ पे ए से बी खींचे होंगे, बी से, अब चलिए आप यहाँ पहुँच चुके हैं, ठीक है, आप यहाँ पहुँच चुके हैं। क्या कुछ ऐसा हिसाब रहेगा जैसा मैं बनाने जा रहा हूँ, ए बी बी सी, यहाँ पे डी। अच्छा ये देख रहे हैं कुछ आप ध्यान से, यहाँ पे डी। अब यहाँ पे जैसे ही आप इधर की तरफ देख के ई को यहाँ प्लॉट करेंगे, ई को जैसे ही आप यहाँ प्लॉट करेंगे, ई को मिलाएँगे, देखिए यहाँ पे जैसे ही आप ई को मिलाएँगे, देखिए ये जो नक्शा बड़ा वाला है छोटा वाला उसके जैसा बन गया कि नहीं बन गया। कैसे बना होगा, ए से पहले ये बी खींचे होंगे ड्राइंग शीट पे, फिर बी सी, फिर सी से डी खींचे होंगे। अब डी से ए की तरफ देख रहे हैं आप, और जैसे ही बनाएँगे इसको मिलाएँगे, ये कंप्लीट पूरा आपका जैसा ऊपर है ना ये पूरा बड़ा वाला, वैसा ही ये बन जाएगा। तो कितना अच्छा है। बस एक चीज का ध्यान रखना था कि जब आप ए से बी को देख रहे थे तब आपका Plane Table कैसा रहा होगा, ध्यान दीजिए, तब आपका Plane Table कुछ ऐसा रहा होगा ए, और आपने इधर की तरफ बी को देखा होगा, लाइन खींची होगी, बी यहाँ बना होगा। तो एक बात बताइए, जब इसको उठा के यहाँ पे ले जाएँगे तो सपोज करिए आप Plane Table हल्का सा ऐसे हिला दिए, ऐसे हिला दिए, तो अब बताइए जो आप ए बी खींचे थे वो आपका, मान लीजिए यहीं पे ड्राइंग शीट है आपका, यहाँ पे ए यहाँ पे है और बी इधर ऐसे है, या ऐसे समझिए ए यहाँ पे है और बी यहाँ पे है, तो ये बी ठीक इसके ऊपर हो और सीधा हो तभी ना हो पाएगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप यहाँ ध्यान दीजिएगा, इसको उठा के ऐसा सेट करिए कि ये कैसे हो जाए। देखिए ये ऐसे अगर हो जाए, ये ऐसे अगर हो जाए कि यहाँ पर ए से बी खींचा गया था, अब ये बी ठीक इसी बी के ऊपर हो, जो देखिए इसके नीचे ना स्टेशन बी है, इसी बी के ऊपर। अब बी से सी, अब अगर हिला होता, सपोज करिए ये Plane Table ऐसे हिला होता, ए थोड़ा नीचे रहता, तो इसके लिए हम लोग क्या करते, देखिए हमेशा ये ध्यान रखिए, जो ए बी खींचे ना, जब बी को हम यहाँ रखें तो हम अगर Plane Table को ऐसे हिला देंगे ना, ए अगर सपोज करिए यहाँ आ गया तो ये ऐसे हो जाएगा, तो ये पीछे से ऐसे ये ए नहीं दिखाई देगा। आप ऐसा Plane Table को घुमाइए कि ये ए बी यहीं पर रहे और ए इस पर आ जाए, घूम के इस पर आ जाए, तो फिर उस स्थिति में कहेंगे कि Plane Table जैसे यहाँ था वैसे ही उठ के वहाँ चला गया। तो उस केस में क्या होगा बताइए, हमेशा ध्यान रखिएगा, जब ए कैपिटल ए स्मॉल ए और बी तीनों एक सीध में होंगे ना, तो उस समय कहेंगे Plane Table जो है वो ओरिएंटेशन में है। ओरिएंटेशन मतलब होता है दिक स्थापन। देखिए आपका रूम है, सपोज करिए आपके रूम में बेड है, चौकी है, टीवी लगा है, ये सब है। अगर हम पूरे रूम को उठा के कहीं और ले जाएं तो इसका मतलब समझ रहे हैं, बेड वगैरह की स्थिति आपस में बदली नहीं, वो बस रूम उठ के चला गया। तो इसका मतलब हुआ कि हमने ओरिएंटेशन को नहीं बदला, हमने उसके अंदर जो चीजें व्यवस्थित थी उसके प्रक्रम को, उसके व्यवस्था को नहीं बदला। तो आप Plane Table को ऐसा उठा के ले जाइए वहीं पर कि वो जाए और फिर बिल्कुल वैसे ही वहां सेट हो जैसे यहाँ था, फिर वैसे ही यहाँ सेट होगा, फिर देखिए ये सी बनेगा तो सी से फिर डी बनेगा, फिर इसी तरह बनते बनते पूरा बन जाएगा। तो the process of establishing the plane table in such a way that all the lines on the drawing sheet, all the lines on the drawing sheet becomes parallel to the lines in the actual field. यानी Plane Table पर खींची गई रेखाओं को इस Plane Table को इस तरह से घुमाना ताकि उस पर खींची गई जो रेखाएं हैं वो फील्ड में जो रेखाएं हैं उनके बिल्कुल पैरेलल हो जाएं। तो पैरेलल अगर रहेंगे, जैसे देखिए ये लाइन अगर हम इसी तरह खींचे, जैसे देखिए ये लाइन ईडी है ना, ईडी, तो ईडी ईडी के पैरेलल है। ये एबी देखिए यहाँ खींची गई है, अगर एबी को आप ऐसे बढ़ाएंगे तो ये ड्राइंग शीट पर एबी है, लेकिन देखिए ये इस एबी के पैरेलल है कि नहीं, एक्चुअली एबी यहाँ है, ये जो बड़ी वाले फील्ड में एबी यहाँ है, तो देखिए ये लाइनें एक दूसरे के पैरेलल है कि नहीं है। तो हमेशा देखिएगा इसका जो सिद्धांत होता है ना वो पैरेललिज्म का है, ठीक है ना। इसका जो पूरा सिद्धांत है वो पैरेललिज्म का है, बिना पैरेलल के। देखिए अब यहाँ पे इसको मैं खींच रहा हूं, देखिए ये बीसी लाइन है ना, बीसी को हमने ऐसे खींचा तो देखिए यहाँ ये वाला बीसी इधर है, तो बीसी देखिए ये जो फील्ड में बीसी है वो कागज पर बीसी के क्या है, बिल्कुल बराबर नहीं है। तो आप कहेंगे बिल्कुल बराबर है, तो इसलिए इतना जान लीजिए कि यहाँ से जो फील्ड में लाइनें हैं और जो कागज पर लाइनें हैं वो एक दूसरे के पैरेलल हो जाएं, इसलिए इसके सिद्धांत को हम लोग पैरेललिज्म का सिद्धांत करते हैं, ठीक है। Plane Table में हम कागज पर खींची गई लाइंस को फील्ड में खींची गई जो लाइंस हैं उनके पैरेलल करते हैं ताकि वो एक पूरा Plane Table किसमें आ जाए, ओरिएंटेशन में। अगर ये ओरिएंटेशन में ना रहता तो सोचिए क्या होता, अगर ये ओरिएंटेशन में ना रहता Plane Table ऐसे हिला होता, सपोज करिए Plane Table ऐसे हिला होता तो ए यहाँ होता, बी यहाँ होता, सी, डी और ई, तो आपका हिसाब कुछ ये होता। अब देखिए मैं यहाँ बना दूं ए बी सी डी और ई, तो देखिए आप बताइए जरा, जब ये Plane Table ऐसे हिल गया, मतलब ऐसे जैसे देखिए सब सीधे थे, ये ऐसे हो गया, तो देखिए इसका जो ये लाइन है ए बी, क्या अब इस ए बी के पैरेलल है? ये तो कहीं ना कहीं जाके इंटरसेक्ट करेंगे दोनों, तो पैरेलल नहीं रह गया। तो पैरेललिज्म जब तक नहीं होगा तब तक ओरिएंटेशन नहीं हो सकता। तो ओरिएंटेशन का मतलब क्या है, लाइनों को एक दूसरे के पैरेलल कर देना। किन लाइनों को? Corresponding lines, A B this and A B this, नहीं कि ए बी को बी सी के पैरेलल कर दें, मतलब field line corresponding to the line on the sheet should be parallel to each other, ठीक है ना। ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल होनी चाहिए, मतलब ये ए बी और वो बी। तो हमने ये चीज समझ लिया कि ओरिएंटेशन क्या है, ओरिएंटेशन से ही हम लोग बना पाएँगे और ओरिएंटेशन करने का तरीका क्या है, फिर कैसे करें ओरिएंटेशन को। तो ओरिएंटेशन क्या है ये समझ गए हैं। तो इसके दो तरीके होते हैं। पहला तरीका होता है by trough compass, trough compass, और दूसरा तरीका होता है by back sighting, by back sighting, ठीक है, बाई ट्रफ कंपास और बाई बैक साइटिंग। अब बाई ट्रफ कंपास क्या है, अभी हमने बोला कि जब Plane Table को आप सपोज यहाँ से उठा के वहाँ ले, जब, जब पहली बार आप Plane Table को ए पर रखें, ठीक है, ए स्टेशन पर रखें और ए पर ऐसे रख करके आप देखें बी को एक लाइन खींचे, जब बी को खींचे तो आप चाहते थे Plane Table इसी तरह यहाँ चला जाए। तो पहला तरीका तो ये है कि आप ट्रफ कंपास, जैसे आप ये पूरा ड्राइंग सीट आपका है यहाँ पे सपोज करिए यहाँ ड्राइंग सीट है, ड्राइंग सीट पर आप ए बी तो खींचे, अब बी पर जाएँगे और इसी तरह उठा के रखना चाहते हैं, तो एक काम करिए ट्रफ कंपास लीजिए, साइड में ऐसे कहीं पर जहाँ पे जगह खाली हो ड्राइंग सीट पर, वहाँ पर एक ऐसे देखिए नॉर्थ साउथ की तरफ सुई बिल्कुल नॉर्थ में रहे और इससे एक लाइन खींच लीजिए, ऐसे एक लाइन आपने ड्राइंग सीट पे खींच ली। आप Plane Table को उठा के ले जाइए, वो लाइन तो उसी पर ही है, जब दूसरी जगह पे उसको रखेंगे और वो हिलेगा, चलो हिल गया तो आप Plane Table हिलेगा तो वो जो लाइन ऐसे इधर की तरफ थी वो लाइन भी ऐसे घूम जाएगी। जब लाइन घूमेगी तो वापस से ट्रफ कंपास को उससे चिपकाइए, जब चिपकाएँगे ना तो ट्रफ कंपास खुद ही बताएगा कि निडल तो इधर बता रही है, इसका मतलब Plane Table को ऐसे जब घुमाएँगे आप तब वो बिल्कुल जब निडल इस पर, जैसे देखिए ये लाइन यहाँ खींची थी उसको ले जाके जब यहाँ रखे तो जब बिल्कुल सीधी नहीं रहेगी लाइन, ऐसे घूम जाएगी, तो आप उसी से फिर से चिप जहाँ खींचे थे वहीं ट्रफ कंपास को रखिए, रख के जब मिलाएँगे ना, इसको इमेजिन करिए, रख के मिलाएँगे तो निडल तो नहीं ना घूम जाएगी, निडल तो नॉर्थ में रहेगी। अब इसको उस पर चिपकाए हुए ही पूरे Plane Table को घुमाइए, घुमा दिए, जैसे ही आप घुमाएँगे तो ये निडल धीरे धीरे अपनी जगह पे तो रहेगी, ये पूरा ऐसे Plane Table ऐसे घूमेगा और ऐसे हो जाएगा। तो इसका अर्थ क्या हुआ, जैसे ही वो निडल नॉर्थ दिखाना शुरू करेगी वैसे ही समझ लीजिएगा कि Plane Table जैसे यहाँ था वहाँ वैसे ही चला गया। तो इसको इमेजिन करके सोचिएगा बाई ट्रफ कंपास। इससे ओरिएंटेशन में लाने में तभी दिक्कत होगी जब किसी एक जगह पर लोकल अट्रैक्शन आ जाए। लोकल अट्रैक्शन क्या है अभी मैं पीछे पढ़ा चुका हूं। जब भी यहाँ पर आप लाइन खींचे तो सपोज करिए सब सही था, वहाँ ले गए लोकल अट्रैक्शन हो गया, निडल भटक गई, तब तो हो गया ओरिएंटेशन, तब तो निडल आपकी अपने आप घूमने लगेगी। तो इस केस में उससे बचने के लिए ये भरोसेमंद नहीं है व्यवस्था, जो बाई ट्रफ कंपास है वो भरोसेमंद नहीं है, इसलिए हम लोग किसका उपाय लगाते हैं, बाई बैक साइटिंग का। जैसे देखिए ए से बी की तरफ देख के आप ऐसे खींचे थे ऐसे लाइन, ठीक। अब अगर इसको उठा के यहाँ रखेंगे और ये हिलेगा तो सपोज ये हिला तो ए इधर आ जाएगा, बी इधर। तो जब सपोज करिए आपका ये Plane Table ऐसे खिसका तो आप इधर पीछे देखिए, बी से ए खींचे होंगे ना ए, आप इधर पीछे देखेंगे तो ये ए दिखाई देगा नहीं देगा। आप Plane Table को ऐसा घुमाइए इस पर, देखिए यहाँ पर बी पर रखें, ऐसा घुमाएँ कि ये ए इस पर आए और जब बी से देखिए आगे की तरफ देखें खींच दिए लाइन, वापस जब बी पर ले गए तो बी से पीछे देखिए, पीछे देखेंगे तो ये बी ड्राइंग शीट पर स्मॉल ए और पीछे देखेंगे तो कैपिटल ए। किससे? जैसे हमने इधर से बी खींचा ऐसे, तो हम वापस से जाके इधर बिल्कुल ए देखें, तो जब देखेंगे तो तीनों एक सीध में आ जाएँगे। तो जब एक सीध में है तब तो जहाँ हिलेगा तो फिर इधर दिखने लगेगा, इधर नहीं दिखेगा। तो इसका अर्थ हुआ कि ये जो पीछे से बैक साइटिंग लेकर के आप ओरिएंटेशन कर रहे हैं उस मेथड को कहते हैं ओरिएंटेशन बाय बैक साइटिंग। काफी गर्मी है, लाइट नहीं है यहाँ पे, और आप लोग को अगर वीडियो समझ में आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब करके चैनल को अपने दोस्तों तक वीडियो भेजिए ताकि मेरे एफर्ट का मुझे कुछ फ़ायदा मिल पाए, ठीक है। अब यहाँ पर एक ध्यान दीजिएगा कि मैंने आपको बता दिया प्रिंसिपल, इक्विपमेंट, प्रोसेस। अब ये है एक टॉपिक जो आज के लेक्चर में पढ़ाऊंगा तो मेरा भी दिमाग गर्म हो जाएगा और आपका भी, ठीक है। तो इस ये चैप ये एक टॉपिक Plane Table में मेथड्स ऑफ प्लेन टेबलिंग बचा हुआ है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये यही यहीं से क्वेश्चन आना, ये सब हो सकता है ना भी आए, लेकिन इसका आना तय है, ये जान लीजिए। तो इसको पढ़ने के लिए अगले लेक्चर का वेट करिए। तब तक के लिए जितना अभी तक मैंने Plane Table के बारे में समझाया उन चीज़ों को जाके रिवाइज करिए और एक बार किताब पलट के अपनी जरूर देख लीजिए। हो सकता है जो किताबें बीटीयूपी के पुराने सिलेबस के अनुसार छपी हों उसमें Plane Table वाला टॉपिक जो है वो अगले जो है अगले बुक में मिले या नई किताबें होंगी तो उसमें आपको मिल भी जाएगा, ठीक है। तब तक के लिए पढ़िए, नेक्स्ट लेक्चर का इंतजार करिए और वो पूरे सर्वेइंग का फर्स्ट का लास्ट लेक्चर होगा। ये लास्ट टॉपिक जैसे ही मैं क्लियर करूंगा सर्वे आपका पूरी तरह से इस सेमेस्टर का खत्म होगा। अगले सेमेस्टर का सर्वे जब वो शुरू होगा सेमेस्टर तब मैं लाऊंगा, ठीक है। तब तक के लिए इसका एक टॉपिक और बचा है, इसका इंतजार करिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.